तो हल्लाव एन वेल्कम दोस्तों मैं हूँ सुचित्रा और श्प्राख थे आपका मेरे चनल सुचित्रा एक्स्पिरेसंस में परसे इस बाद मैंने यह किया है कि 9 और 10 दोनों एपिसोड एक साथ ही दे लिया क्योंकि 9 एपिसोड जो मैंने इसके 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 लिखी थी वो को यह हमारा हीरो आते हैं और वह जयन जन को बचाने लगता है पर कहता है फेले यह बता हो कौन ज्यादा है मैं यह चैनल न्यूर्ण गाती है तुम हो तुम फिर जयल उसे बचा लेता है और अब पीटवर भिषा कर वापस सबके पास ले ताँ रहा बेंक आउ आता है तो जयनल पूछती है यहां कैसे से से मनें में मदद के लिया है फिर मिज जांड कहती है … मिस्टर ली चली हम आगे चलते हैं आगे हम देखते हैं मैडम सू को उगजू हजी बताती है जलने हम लेकर पता नहीं है be मिस्टर श्रॉंग डॉक्टर को लेकर आये थे उनको देखने के लिए पर किसी ने कुछ नहीं पताया मुझे ऐसा लगता है कि वह लोग चैमिंग को लेकर सायद पूर की ओर गया है क्योंकि चैमिंग की कप्रे जब रखे जा रहे थे तो मैंने देखा था मैडम सू कहती है को आगे हम देखते हैं जैन्जन और चैमिंग सभी लोग उन्यर्शिती पहुशते हैं जो जैन्जन का घर होता है जहां जैन्जन का घर और दवाई खाना दोनों तूटा पड़ा होता है यह सब देखकर बहुत परिशान होती है जैन्जन सबसे कहती है आज से और अभी से मैं जीवलिंग का ये दवाई खाना चरूर शुरू करोगी जो दवाई खाना होता है उसका नाम होता है जीवलिंग तो जनजन उसके दवाई खाने को सुरू करती है जनजन दवाई खाने को सुरू करती है और कहती है कि आज से मेरा नाम जनजन नहीं बलकि जन जीवलिंग होगा आगे हम देखते हैं Mr. Strong को खबर मिलती है कि सभी लोग इस्ट की तरफ गया हुआ है तो उनका नौकर पूछता है अब आगे आप क्या करेंगे आगे हम देखते हैं एक बूरी और अंधी अउरत अपने बेटे को लेकर बैठी ही होती है बूरी अरत मान जाती है और वो उसे लेकर उनके दवा खाने जाते हैं वहां जैन्यन उनका चेक अप करती है और कहती है आप जल्दी ही ठीक हो जाएंगे वो बिमार वेक्ति कहता है कि मिस्ट डॉक्टर या तो आप मुझे ठीक कर दो या तो हमेशा के लिए मार दो क्योंकि अब यह दर्द असेहन ही हो चुका है अब मैं यह पीड़ा नहीं सह सकता आगे हम देखते हैं जैनर और बैंक ताउग जैन्यन के बारे में पता लगा रहे हैं वो उस बुड़ेवेक्ति से बूचते हैं पूच्छाज करने पर उन्हें वरोसा हो जाता है कि यह जो जैन्यन है वो जीवलिंग नहीं है बल्कि जैन्यन ही है आगे हम देखते हैं चैनलिंग चैनले लगता है और जैन्यन यह सब देखकर बहुत खुश हो जाती है उसे मार्केट ले जाती है जहां चैनलिंग सबके लिए तौफ़ा खरीता है और जैन्यन से कहता है कि मैंने सबके लिए तो कुछ ना कुछ तौफ़ा ले लिया है पर मैं तुम्हारे लिए मैं तुमको क्या तौफ़ा दू मुझे सबज नहीं आ रहा है जैनन कहते हैं कोई बात नहीं तुम चलने लगे यहीं मिद लिए तौफ है फिर जैनन उसको तौफ है में एक जूता देती है चैनली उससे देखकर बहुत खुज होता है आगे हम देखते हैं जैनन कहते हैं तो जैनन कहते हैं तुम्हें पूछने का कोई हग नहीं है तो जैन दादी मा मैडम सू उसकी नौकरानी को पकड़ लेती है और मैडम सू जहर खा लेती है हमारा एपिसोड 9 यही भी खतम हो जाता है एपिसोड 10 में हम देखते हैं मिस्टर स्रॉंग भी पकड़े जाते हैं और यहां जैन जैन सोचती है कि Mr. Strong और मैडम सू जल्दी पकड़े जाएंगे आगे हम देखते हैं चैनी कहता है जब मैं ठीक हो जाऊंगा तो दादी मा और अपनी मा का काम में हाथ बटाऊंगा मैंने कुछ विजनस की किताबे पड़ी हैं और अग कुछ भई खाते की किताबे पढ़ रहा हूं तब है वहाँ वहाँ वो आदमी आता है जो पोखत मिमर था वो आदमी अब ठीक हो चुका है और वो जैन जैन का पैर पकड़ लेता है जिससे जैन्यन उसको उठाती है और कहती है आपको अभी भी दवाई किया हो सकता है जैन्यन उसको दवाई देती है और कहती है इसे टाइम पर खाते रहे और आप जल्दी ठीक हो जाओगे जैंजन और चैंगमी खारे होते हैं तो वहाँ एक चिक्ति आती है कि मिस्टर सौंग और मैडम सू पकड़ी गई है जैंजन कहती है मिस्टर ली आप घर जाने की तयारी कीजिए सब लोग घर के लिए निकलते हैं तभी रास्ते में उन लोगों पर हमला हो जाता है जिसमें जैंजन को चोट लग जाती है जैंजन उसको दबाज लगाती है और कहती है हम लोग को रास्ता बदल कर चलना चाहिए जैंजन से कहता है तुमको चोट लगी है तो तुम आकर गारी में आराम करो तो जैनर कहता है, नहीं मैं ठीक हूँ, आप चिंता ना करो, वो लोग आगे चल देते हैं, दूसरे तरफ हम देखते हैं, एक कमरे में कैद होती है, जहां उसकी बहन जिगजवी उसके लिए खाना लेकर आती है, और पहददारों से कहती है, मेरी बहन का ख्याल रखना, अंद कि आपकी पतनी सचमुत में बहुत अच्छी दॉक्तर है, जैनर जैनर से उसकी रक्षा के लिए धन्यवाद बोलती है, तो जैनर कहता है, मैंनो जो वादा किया था, वो पूरा किया, आगे हम देखते हैं रास्ते में कुछ हमला पर फिर से जैनर के गारी को घेल लेते हैं, जैनर जाकर जैनर से कहता है, मिस जैनर अप अपना ख्याल रखिएगा, आगे खत्रा है, जैनर कहती है, ठीक है और फिर तुम भी अपना ख्याल रखना, जैनर कहता है, कुछ लोग गारी के आगे हो जाओ और कुछ लोग पीछे, ताकि मिस जैनर के गारी बीच में हो जाया पर हमलावर उनकर अटैक ना कर सके जन्यन और जैनर और बैंक टाऊ लड़ाई लड़ते हैं और Mr. Lee अपने हाथ को लेकर बहुत गुस्ता होते हैं और कहते हैं कास मेरा हाथ ठीक होता तो मैं भी लड़ सकता तो जन्यन उसके हाथ को एक्टिपेंचर से ठीक करती है उसके बाद मिश्टर ली भी जाकर लड़ते हैं लड़ाई खत्मोंने के बाद मिश्टर ली ठैंक्स बोलते हैं तब यहां कुछ लोग आते हैं जो प्रिंस हुई कि सैनिक का भीज बना कर आते हैं जन्या पहचान जाता है और तभी वही असली सैनिक बुला कर उन्हें ठीक हो गया है जो पत्र लगाव है यह सबट होते हैं दादी अमा और चेङमेंग होते हैं दादी मा चाहिज रिदा जैनन कहता है मिश्चन अब मैं चलता हूं तो जैनन कहता है हमारी मदद के लिए तो जैनन कहता है शुक्रिया की कोई ज़ूरत नहीं है आप मुझे पे कर देना और चला जाता है फिर माहां से सब लोग जैल में जाते हैं ली चैंग हैं मिलने के लिए उनसे पूष्टाच के लिए तो महां पता चलता है मिश्टर श्रॉंग ने किसी को माट दिया है और मिश्टर ली चैंग हैं भी मारे जा चुके हैं एपसूट 10 यही खत्म हो जाता हैं पने रहे हमारे शाथ अगले एपिसोड के लिए और थैंक यू मुझे सप